Hello guys, welcome back. आज मैं बनाने जा रही हूँ कच्चे केले की रेसिपी, जो मैं आपको दिखाती हूँ। यह कच्चे केले, इसे मैं छील के धो के काट के अच्छे से रखती हूँ, फिर दिखाती हूँ। मैंने केले को अच्छे से धो के काट लिए हैं। ये आधा किलो केले थे। अब इसमें मैं थोड़े थोड़े से मसाले डालूंगी। थोड़ी सी हल्दी जाएगी, थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ा गरम मसाला, बिल्कुल थोड़ा सा ही, और इसमें दो चम्मच बेसन। मेरा चम्मच थोड़ा सा बड़ा है तो मैंने डेढ़ चम्मच ही डाला है। और नमक भी डालेंगे इसको साथ में ही। नमक अपने अंदाज से डालें। अब इसको बढ़िया से इसको मिला देते हैं, क्योंकि इसमें नमक पड़ा हुआ है तो इसमें पानी छूटेगा। और इसको मैं अच्छे से मिला के पंद्रह बीस मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ दूंगी। इसे खूब बढ़िया से मिला दें ताकि मसाले और बेसन अच्छे से मिल जाएं। मुझे लग रहा है हल्दी थोड़ी कम है, थोड़ी सी और हल्दी डालूंगी मैं। अब इसे पंद्रह बीस मिनट के लिए मैं रख दूंगी ताकि इसमें जो है अच्छे से मसाले भिन जाएं। केले मेरे मैरिनेट हो चुके हैं। देखिए कितनी अच्छी तरीके से इसमें बेसन और मसाले लग चुका है, एकदम लिपटा हुआ है, बढ़िया लग रहा है देखने में। और इधर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, तेल गरम हो गया है, तेल गरम हो चुका है, तेल बिल्कुल गरम हो चुका है। अब इसमें मैं इसको डाल दूंगी। इसको इसी तरीके से चलाएं ताकि इसमें अच्छे से तेल लग जाए। इसे तब तक पकाना है जब तक कि केले गल ना जाएं। मीडियम टू हाई हीट पे इसे रखेंगे। पाँच मिनट के लिए ढकती हूँ। ये मैंने दो सौ ग्राम दही लिया हुआ है। अब इसमें मैं मसाले डालूंगी। ये ग्रेवी के लिए है। इसमें लाल मिर्ची पहले डालती हूँ, धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर डालूंगी आधे चम्मच है हल्दी पाउडर, आधा चम्मच है कसूरी मेथी एक छोटा चम्मच, और गरम मसाला आधा चम्मच गरम मसाला। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। इसको मिक्स करके इसी तरीके से रख लेंगे। केले को चलाते रहें, देखते रहें। एक दो मिनट में केले हो जाएंगे अभी। फिर मसाले, ये ग्रेवी वाला मसाला पड़ेगा उसमें। केले बहुत ही अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं और गल भी गए हैं। केले भून जाने के बाद में अब इसमें ये जो पानी मैंने ये डोंगे में पानी जो मसाला लगा हुआ था वही मैंने धो के रख लिया है। अब इसको मैं इसमें डाल देती हूँ। पाँच मिनट के लिए इसको पकने के लिए छोड़ देते हैं, ढक के छोड़ दूंगी। पाँच मिनट बाद देखती हूँ। केले अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें जो मैंने दही का घोल बना के रखा है इसे भी इसमें डाल देती हूँ। अब इसे लगातार चलाते रहेंगे, गैस तेज करके इसे लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फट जाएगा।
जब तक इसमें उबाल ना आ जाए तब तक इसे चलाते रहें। उबाल आ चुका है। अब इसमें सॉल्ट ऐड करूंगी मैं। सॉल्ट अपने अंदाज से डालें। अब इसे मैं आंच को बिल्कुल धीमी करके पाँच मिनट पाँच मिनट के लिए ढक दूंगी। इसे चला देती हूँ और पाँच मिनट के लिए इसे ढक देती हूँ। सब्जी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है और बहुत ही अच्छी बनी हुई है, देख के ही अच्छा लग रहा है। अब इसे मैं परोसती हूँ। केले की सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। ये यूनिक सी रेसिपी है, बहुत ही नई है, इसे आप ट्राई ज़रूर करें। बहुत ही स्वादिष्ट बनी है और इसे चावल के साथ या रोटी के साथ, ये दोनों के साथ बहुत ही अच्छी लगेगी। इसे आप बच्चों को, बड़ों को, सबको खिलाएं, बहुत ही सबको पसंद आएगी। Thank you.